हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज की लेटेस्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम और जॉब अपडेट बताऊंगा, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, नए लोग सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो जैसा कि कल आप लोग जानते हैं कि ये स्कोर कार्ड जारी हो गया है और डेट ऑफ बर्थ और मुख्य परीक्षा का रोल नंबर ये सब डालकर है जो कि आप रैंक प्राप्त कर सकते हैं। तो इन रैंकों का क्या महत्व है और क्या इसका कोई वैल्यूएशन है जो ये आपने रैंकिंग देखा? तो हाँ, वो देखा, लेकिन बहुत अभी भी है जो कि पूरा नहीं है ये। अब आप सोच रहे होंगे कि स्कोर कार्ड जारी कर दिया तो अभी भी आपको इससे बहुत ज़्यादा क्लियरेशन नहीं होगा। उसका कारण क्या है कि अगर आप देखेंगे तो रिजल्ट तो सबका जारी हुआ है, ये जो चौदह हज़ार चार सौ दस का जारी हुआ है, जो भी लोग सेलेक्ट थे, तो उसमें मान लीजिए कि आप पाँच सौ रैंक हैं, लेकिन राजस्व कर्मचारी में कितने रैंक है या पंचायत सचिव में कितने रैंक है ये अभी तक क्लियर नहीं। ये आपको बाद में जहाँ विभाग जाएंगे तो वहाँ जो सीरियली वाइज लिस्ट जो रहेगी और रैंकिंग वाइज लिस्ट, उसी के अनुसार है जो कि आपका प्रमोशन। सबसे ज़्यादा जो रैंकिंग का फ़ायदा कहाँ होता है ये सबसे पहले जाने BSSC Inter Level में बहुत सारे लोग, क्योंकि इसका लाभ है जो कि पर्सनली मुझे भी हो सकता है, तो उस स्थिति इस रैंकिंग का क्या फ़ायदा होगा, तो सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा होगा वो क्या होगा, आपको प्रमोशन में होगा। किस में होगा? प्रमोशन में होगा। क्या होगा? प्रमोशन में। और फिर आप सोच सकते हैं कि ये प्रमोशन तो अभी होना नहीं है, पाँच से दस वर्ष लगेंगे कम से कम, तो इसके बारे में अभी से नहीं। उससे फ़ायदा क्या होता है, जब जैसे कोई मान लीजिए होता है कि हम सीनियर हैं कि हम सीनियर हैं, होता है एक ही बैच के हैं, आपसे सीनियर है, जैसे बहुत सारे चीज़ों में अटेंडेंस बनाना हो रजिस्टर में, तो मैं सीनियर हूँ तो मैं सीनियर हूँ, तो उससे किससे निर्धारण होगा एक तरह से माना जाए, क्योंकि सीनियरिटी लिस्ट भी आपके, तो ये जो रैंकिंग जो होगी और आपके विभाग की जो रैंकिंग होगी, राजस्व कर्मचारी की या, या पंचायत सचिव या कनीय लेखा, वो इसी रैंकिंग के आधार पर होगी। ऐसा नहीं हो सकता है कि मान लीजिए कि फर्स्ट जो किए हैं शायद राजा बाबू नाम पाँच सौ अट्ठाईस या उनतीस नंबर है, और अगर ऐसे जोड़ा जाए तो लगभग है जो कि एक सौ सत्ताईस से, सॉरी एक सौ पच्चीस नंबर हो गया पाँच सौ, और, और इसमें जो कि लगभग सात से जोड़ दे एक सौ तीस से बत्तीस नंबर है जो कि आपके टॉपर्स के आए हैं। तो सबसे ज़्यादा जो ये रैंकिंग का फ़ायदा है इससे, अब बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि बीसी और एमबीसी का रैंकिंग में कितना है, तो उससे कोई फ़ायदा, क्योंकि प्रमोशन में आरक्षण एससी एसटी को अभी तक है जो कि आरक्षण दिया जा रहा है और अभी तक बिहार में कम से कम मनाही नहीं हुई है, तो उनके रैंकिंग है क्योंकि एससी एसटी में कितने, ये इंपॉर्टेंट है उनके लिए। लेकिन बीसी एमबीसी में आपकी रैंकिंग क्या है वो से कोई, वो जनरल रैंकिंग ही आपकी मानी जाएगी और आपके विभाग की मानी जाएगी। तो ये जो है इसमें जो टॉपर्स की है लगभग मान कर चले तो आपको एक सौ बत्तीस नंबर तो पर हैं, क्या है एक सौ बत्तीस नंबर पर।
और मैं अगर थोड़ा सा इसका विस्तार से पूरी परी-, जो बी एस एस सी की जो परीक्षाएं हुई है उस पर है जो कि यहाँ मैं बताना चाहता हूँ। तो बी एस एस सी तीन परीक्षाएं आपकी हुई है। बी एस एस सी, इसको ग्रीन कर देता हूँ थोड़ा और क्लियर दिखेगा। B S S C C G L one, one का जो टॉपर था उसके कितने मार्क्स थे, दो बार हालांकि इसके रिजल्ट आए, चार सौ निन्यानवे थे, बाद में रिवाइज्ड हुआ था कोर्ट केसेज के चलते चार सौ अट्ठासी हुआ था। और इस परीक्षा में सी जी एल वन में मेरा भी रिजल्ट था और मेरे मार्क्स कितने थे, क्योंकि आज मेरिट आ गई इसलिए मैं चर्चा कर दे रहा हूँ। मेरे शुरुआत में कितने थे, चार सौ उनसठ मार्क्स, और घट, बाद में घटकर छः मार्क्स घट गए थे, चार सौ तिरपन मार्क्स आए थे। और ये टॉपर्स थे, फर्स्ट रैंक थे सी जी एल वन के, और चार सौ अट्ठासी, चार सौ उनसठ में मेरी रैंकिंग थी सौ, और चार सौ तिरपन में कितनी हो गई, नाइन्टी थ्री। और यही मेरा है जो कि रैंकिंग लिस्ट अभी, क्योंकि अब इसके बाद चेंजिंग नहीं हुए, तो मेरी रैंकिंग नाइन्टी थ्री। अब इस नाइन्टी थ्री रैंकिंग से मुझे क्या फ़ायदा हुआ, क्योंकि ये तो ओवरऑल, क्योंकि सचिवालय सहायक जो थी वो क्या था, नाइन्टी फाइव परसेंट लोग हैं जो कि यही चुने, क्योंकि एक अकेला पोस्ट था सचिवालय सहायक। तो ये नाइन्टी थ्री का मकसद ये है कि प्रमोशन जैसे जो होती है डीपीसी जो बैठक होती है उसमें हम लोगों का नाम भी आया था। मैं अपना इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप लोग थोड़ा सा समझे। और ये तीन साल पहले हालांकि बिहार में कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है उसके कारण तो क्यों आया, क्योंकि मैं टॉप हंड्रेड में था, एक सौ छब्बीस लड़के को जो नए बैच दो हज़ार चौदह में जो ज्वाइन किए थे उनके, तो उसमें है जो कि प्रमोशन के लिए नाम आया। कारण क्या था कि मेरी रैंकिंग अच्छी थी। ग्यारह सौ पोस्ट मान लीजिए सचिवालय सहायक की थी, तो एक सौ छब्बीस जो है, एक सौ छब्बीस लोगों का ही आया था। मान लीजिए कि पूरे, हालांकि ग्यारह सौ लोग ये नहीं किए थे, सब, सब ज्वाइन नहीं किए थे, तो एक सौ छब्बीस लोगों को दो हज़ार चौदह बैच में बुलाया, क्योंकि मेरी रैंकिंग नाइन्टी थ्री इसलिए मेरी भी हुई। तो ये रैंकिंग का फ़ायदा। लेकिन ये जो इसके बाद जो है, मान लीजिए ये आठ सौ रैंकिंग पर है, जनरल रैंकिंग इनकी आठ सौ किसी का है, तो इनकी प्रमोशन तो अभी कितने लेयर में चलेगी, अभी चार बरस पाँच बरस पीछे भी हो सकते हैं, या सीनियरिटी में भी ये कभी नहीं कह सकते कि हम आगे हैं, ये जो हमसे आगे हैं वो आगे हैं, जो टॉपर्स है हमारे बैच के वो आगे हैं। तो इस तरह से सीनियरिटी जूनियरिटी होता है। और ये बाद में जो कि असर, अभी तो लोग सोचते चलो सिलेक्शन हो गया। और मैं बार बार इसीलिए कहता हूँ कि जब भी मेहनत करें तो ये नहीं, बहुत सारे लोग कैटेगरी हैं वो या जनरल हो, मुझे किसी तरह पास करना है, नहीं, बाद में आपको पछतावा होगा कि और थोड़ा पढ़ लेता तो बेटर। तो यही रैंकिंग है जो कि आपको फ़ायदा, और जो रैंक दिया हुआ है, हाँ वो विभागवार नहीं है, लेकिन ओवरऑल रैंकिंग जो है वो आपको दिया हुआ है।
तो यही फ़ायदा है आपको प्रमोशन में या ऑफिस में भी। मान लीजिए कि आपसे लड़ाई हो गई एक ही जो कि हम जूनियर हैं कि हम सीनियर हैं, तो ये रैंकिंग ही तय करेगा। आप कर सकते हैं कि मैं आपसे ज़्यादा नंबर लाया हूँ, क्योंकि सारे आधार जो हैं यहाँ पर बिहार में यहाँ होता है। रेलवे में क्या होता है, अलग होता है। रेलवे में ट्रेनिंग के जो नंबर्स होते हैं उस पर होती है कई जगह, तो सभी जगह चेंज है, लेकिन बिहार में जनरली ये जो आपकी मेधा क्रमांक है वही है जो कि आपकी सीनियरिटी जूनियरिटी तय करेगा। अब आते हैं कुछ लोगों के मार्क्स देखते हैं तो और ज़्यादा है जो कि क्लियरेशन होगा। हाँ, ये तो मैंने B S S C C G L one का बताया था, सी जी एल टू का भी बता देता हूँ क्योंकि थोड़ा सा आज है जो कि B S S C C G L two के टॉपर, इसके इनके कितने मार्क्स थे, लगभग 141 को अगर 4 से गुना कर दिया जाए तो लगभग 560 के आसपास, क्लियर एग्जैक्ट नहीं पता लेकिन 560 में ये फर्स्ट रैंक थे। ये क्या थे, फर्स्ट रैंक थे, 560 मार्क्स लाया था। अब ये आपके जो टॉपर्स हैं इंटर लेवल के, वो कितने लाए हैं, B S S C inter level, ये इंटर के दोनों ग्रेजुएशन पर है पैटर्न लेकिन सेम है। इंटर लेवल में आपके टॉपर्स का नंबर है 528, शायद राजा बाबू नाम है, तो ये जो है 528 है। और फर्स्ट का जो है यहाँ पर कितना था, यहाँ पर 560। और इन लोगों में क्या हुआ था, सचिवालय सहायक क्योंकि कम पोस्ट है तो जनरल की रैंकिंग लगभग यहाँ जो है पाँच सौ पच्चीस, ये जो है 530 के आसपास है जो कि जो लाए थे उनको सचिवालय जनरल में रैंक, क्योंकि बहुत कम सीटें थी इसलिए। और यहाँ आपके 500 टॉपर के भी नहीं आ रहे हैं यहाँ सचिवालय। तो ये क्वेश्चन के पैटर्न पर अंतर करता है। आप सोच रहे होंगे कि बहुत सारे लोग कहते हैं सी जी एल वन में बहुत कम नंबर पर सिलेक्शन हो, क्योंकि उस परिस्थिति में है जो कि उतने नंबर लाना, जिस तरह आप अभी भी कह सकते हैं बी पी एस सी में पहले बहुत आसान क्वेश्चन आता था, तो क्या उस समय जो सेलेक्ट हुए तो कमज़ोर नहीं, उस समय की परिस्थितियों के अनुसार वो सबसे बेस्ट थे। आज भी है जो कि आप परिस्थिति हो सकता है 10 साल के बाद आपको भी ये जो क्वेश्चन आप B S S C inter level में देख रहे हैं वो कहा जाएगा बहुत ही हल्के क्वेश्चन आते थे और कैसे लोग उतना तो मैं अभी 150 में 150 ले आऊँगा, तो इस तरह के लोग बोलते हैं। लेकिन कोई भी है जो कि वो अपने समय में एरा में वो सर्वश्रेष्ठ रहेगा। मान लीजिए जो टॉपर्स की है वो इस परीक्षा के लिए तो सर्वश्रेष्ठ है उस परिस्थिति में। अब इनको बाद में हो सकता है कहा जाए अरे बहुत आसान क्वेश्चन में इन्होंने एक सौ ये जो कि 528 लाया, अभी तो मैं ऐसा क्वेश्चन पर 10 साल के बाद मैं 140-45 आराम से ले आऊँगा, कोई भी ले आऊँगा। तो ये सब बात होता है, लेकिन ये सब नासमझी वाली बात है, जो पढ़ते हैं और जो नंबर आता है उन, उन्हीं को पता चलता है। तो ये है जो कि आपकी टोटल है जो कि रैंक, मैंने फर्स्ट जो तीन परीक्षाएं बी एस एस सी की जो बड़ी परीक्षाएं जो हुई है सी जी एल या इंटर लेवल, उसके बारे में मैंने बताया। अब कुछ लोगों के मार्क्स मैं बताना चाह रहा था। आपकी जो रैंकिंग जो दिखाई जाती है उसको मैं ये जो है आपको ये परीक्षा है जो कि आप जानते हैं B S S C S S C C G L level prelims जो है वो कब होगी? तो सी जी एल जो है आपको अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में उम्मीद है जो कुछ ये कब होगी। सी जी एल वन का जो ये सी जी एल थ्री जो है प्रीलिम्स के लिए बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं वो कब होगी? तो ये जो है आपको कब होगी? तो अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में आपको मान सकते हैं। सिविल कोर्ट का वैकेंसी जो है क्लर्क, स्टेनोग्राफर ये सब है जो कि तेरह जुलाई से पहले नोटिफिकेशन आ जाएगा। ये देखना, इस पर थोड़ा सस्पेंस अगर आ गया ठीक है, क्योंकि आज नौ तारीख हो गया, लेकिन देखते हैं क्या होता है। उसके बाद है जो कि आगे आते हैं Bihar Police कांस्टेबल सितंबर में आएगा नोटिफिकेशन, इसको भी देख लेते हैं कि कब है जो कि आएगा। तो क्या होगा, ये सितंबर में नोटिफिकेशन आएगा। उसके बाद एसएससी जीडी सत्तर हज़ार के तो दस दिसंबर को नोटिफिकेशन है जो कि आने की संभावना है। तो ये जो कि आपको बीएसएससी जो है, उसके बाद आते हैं दूसरा में सड़सठवीं बीपीएससी ये हो गया। और यहाँ पर आप देख रहे हैं बिहार कांस्टेबल को बता दिया। Bihar SSC inter level vacancy जो है वो कब तक आएगी, तो इसमें दिया हुआ है आपको, इसमें उम्मीद कर सकते हैं अंतिम सप्ताह में जो कि अगस्त के ये आ सकती है। बिहार एक्साइज वाला है जो कि वो भी है जो कि अगस्त में जो कि नोटिफिकेशन आ सकता है। तो ये जो है आपको अब BIHAR DAROGA का बहुत सारा लोग जानना चाह रहे होंगे कि कब आएगा, तो इसको देखते हैं। BIHAR DAROGA का है जो कि एसआई अपकमिंग वैकेंसी जो है आपको ये जो है कि चार सितंबर के पहले जो कि दो हज़ार सीट के आसपास है जो कि ये आ सकती है। उसी तरह यूपी एमपीएसआई का अगस्त के अंतिम सप्ताह में, UP PET exam form fill up भी हो रहा है। एसएससी एसआई जो दिल्ली पुलिस है वो दस अगस्त तक आएगा। स्टेनोग्राफर का बीस अगस्त के आसपास आएगा। एसएससी हायर सेकेंडरी का एग्जाम है जो कि दो हज़ार बाईस है जो कि ये दिया हुआ एलडीसी। तो मेनली जो इसमें है आपको कि BIHAR DAROGA का है जो कि अगस्त में जो इसी संभावना है उससे इनकार अभी भी नहीं किया जा सकता। और सितंबर में कांस्टेबल का तो वैकेंसी आप लोग जो देख रहे थे कॉन्ट्रैक्ट वाला उससे घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये संभावनाएं बची हुई है। और क्या बचा हुआ है कि जो फॉरेस्ट गार्ड और फॉरेस्टर का मैंने बताया कि जुलाई में ही संभावना है, तो देख बीस से सत्ताईस जुलाई की भी, तो वो भी वैकेंसी है जो कि आ रही है। तो ये सब वैकेंसियाँ हैं जो कि अभी भी आ रही है।
अब देखते हैं जो कुछ मार्क्सेज हैं उसको देखते हैं। बीएसएससी ये मार्क्स हैं, थोड़ी धुंधली ज़्यादा है। तो ये जो रैंकिंग है ये बहुत ज़्यादा धुंधली है, मैं इसको थोड़ा सा दूसरा दिखाता हूँ आपको। ये आप इसको देख सकते हैं। तो इनकी चार सौ नवासी मार्क्स हैं, चार सौ नवासी मार्क्स हैं और इनके जो रैंकिंग है वो एक सौ चौंसठ है। ये फिजिकल पोस्ट में नॉट क्वालिफाइड थे, टाइपिंग टेस्ट में क्वालिफाइड इंग्लिश टेस्ट थे, टाइपिंग यस किए थे, कंप्यूटर ऑपरेटर सर्टिफिकेट भी यस है, स्टेनो एब्सेंट थे, एलिजिबिलिटी कौन सी यस हो गया, पोस्ट अलॉटेड राजस्व कर्मचारी इनको मिला है, अनरिजर्व थे इसीलिए इनको कैटेगरी वाइज रैंकिंग नहीं दिया। अगर ये S C M B C में रहते थे वो भी रैंकिंग है जो कि दिया जाता। तो आखिरकार कट ऑफ्स कितनी गई है राजस्व कर्मचारी की, तो 112-13 के आसपास है जो कि गई है। और पहले भी मैं बता रहा था कि राजस्व कर्मचारी है जो कि मिलेगा और मार्क्सेज है जो कि लोगों के बिहार में आते हैं और बहुत सारे लोग हल्ला नहीं करते। आजकल क्या है ना कि सोशल मीडिया पर लोग मार्क्स का हल्ला बहुत करते थे, जैसे कुछ लोग बता रहे थे जनरल का जो कि नॉन टाइपिंग का कट ऑफ है जो कि शुरुआत में अगर देखेंगे जो माहौल बनाया गया था सौ से ज़्यादा है जो कि नहीं जाएगा। क्यों बताया जा रहा था? क्योंकि जो बता रहे थे उनका ही मार्क्स सौ के आसपास आ रहा था और तो निश्चित रूप से वो उसी सोच में जो कि, और मेरी सोच सदैव रही कि अगर मैं टॉप हंड्रेड में आया तो लोगों को भी उसी रूप में देखता हूँ कि वो कैसे, चाहे दरोगा हो, बी एस एस सी हो या किसी भी एग्जाम में हो, तो मेरी सोच उसी अनुसार रहेगी रहती। कभी नहीं हो सकता कि चलो दो घंटे पढ़ेंगे हो जाएगा या ये पढ़े। मुझे लगता है कि आप जब भी तैयारी करो तो ये सोच कर करके मुझे टॉपर में आना है। ये सोचकर अगर किसी तरह एक नौकरी, जैसे फ्रीडम फाइटर वाले आते हैं या कैटेगरी, वो सोचते हैं सर मेरा तो फ्रीडम फाइटर है, मैं तो सर चालीस मार्क्स में, मैं उनको ये कहता हूँ कि आप फिर ये क्यों सोच रहे हैं, इससे क्या होगा कि आप चालीस लायक भी नहीं रहेंगे इसी सोच के कारण। तो आप क्या है सोचे कि मुझे जनरल में लानी है और टॉपर लानी है, तो उससे क्या होगा कि जब वो टार बड़े लक्ष्य का जब टारगेट करेंगे तो गिरते गिरते अगर गिर भी गए तो कम से कम अटक तो जाएंगे। अब छोटा ही टारगेट है कि मैं फ्रीडम फाइटर में हूँ और दरोगा में है जो कि पचास में भी सिलेक्शन हो जाता है तो फिर तो मुश्किल है। और वैसे कई लोगों को मैंने फंसते देखा है, इसीलिए मैं अपने एक्सपीरियंस से आप लोगों को बताता हूँ कि कभी भी किसी भी एग्जाम की तैयारी, जैसे आपने R R B N T P C दिया तो फिर अस्सी क्वेश्चन ही, एक सौ बीस में नब्बे क्वेश्चन ही क्यों है? अगर आप कम क्वेश्चन किसी तरह तो आपका सिलेक्शन हो सकता हो या बाद में मेरिट में छट जाएंगे। बहुत सारे लोग इसमें भी मेरिट में छटे हैं, बोल रहे हैं कि कट ऑफ से जो कि काफ़ी हाई गया, नहीं, क्योंकि कट ऑफ हाई गया, आपके नंबर कम है, अब तो नंबर भी शो कर रहा है, नंबर कम रहेंगे और उनको कैंडिडेट मिल जाएगा तो फिर क्यों लेंगे आपको, उनको लेना तो आवश्यक है नहीं कि आपको उनको अच्छे मार्क्स वाले मिलेंगे उनको उठा लिया जाएगा।
तो ये है जो कि आपकी रैंकिंग जारी हो गई है। और बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि पीटी का मार्क्स कब जारी होगा, उससे पता चले। तो अभी तक है जो कि BSSC है जो कि सिर्फ वो भी चौदह हज़ार चार सौ दस जो कैंडिडेट हैं उनके रैंकिंग। और कुछ क्वेश्चन लोगों को लग रहा है कि सत्रह हज़ार रैंकिंग है फिर भी ये जो कि उनको राजस्व कर्मचारी मिला है। अच्छा क्वेश्चन है, क्यों मिला? चौदह हज़ार चार सौ दस था, तो उनको मैंने समझाया कि ये कैटेगरी में होंगे, ये क्या होंगे, कैटेगरी में होंगे, वो थे एससी कैटेगरी में, तो उनके कैटेगरी वाला पोस्ट मिला है, इसीलिए वो सत्रह हज़ार बीस हज़ार तक भी जा सकते हैं चौदह हज़ार के, क्योंकि वो जो रिजल्ट दिया था ऐसा नहीं था कि चौदह हज़ार चार सौ दस रैंक वाले को, हो सकता है उसमें बीस हज़ार रैंक वाले होंगे, पच्चीस हज़ार रैंक वाले भी हो सकते हैं, तो वो शॉर्ट लिस्टेड वहाँ पर किया गया था, वो कैंडिडेट थे, रैंक नहीं था वो। तो ये सब है जो कि आपको हो सकता है। और वैकेंसी के बारे में भी मैंने बताया कि दरोगा कब आएगी, फॉरेस्ट फॉरेस्टर कब आएगी, कांस्टेबल कब आएगी, सीजीएल है जो कि थ्री की जो कि प्री एग्जाम कब होगी, तो आपको अक्टूबर के प्रथम वीक में हो सकती है। तो ये सब जो कि बहुत सारी अपडेट है जो मैंने आपको दे दिया, और ये अभी चलेगा, ये अभी दो तीन दिन अभी चलेगा, जो स्कोर कार्ड मेरे इतने आए, मेरे इतने आए, और उसके बाद क्या होगा, अब आप लोगों की ज्वाइनिंग प्रोसेस होगी दो, क्योंकि होनी भी चाहिए। अगर रैंकिंग आप देख रहे हैं और अच्छे रैंक्स हैं और मान लीजिए टॉपर्स हैं तो उनको खुश होना चाहिए कि टॉपर, लेकिन खुशी दो तीन दिन उसके बाद, क्योंकि नेक्स्ट प्रक्रिया लग जाएगी। और आप जो है राजस्व कर्मचारी के जो है, मान लीजिए उनको राजस्व कर्मचारी ही मिला है तो वो फर्स्ट रैंक, जब भी प्रमोशन होगी तो उनकी पहले होगी। पंचायत सचिव की फिर टॉपर कौन है, फिर अन्य विभागों के टॉपर्स कौन है, तो ये आपको विभाग में पता चलेगा जब आपकी पैनल बनेगी वहाँ पर किसी सीरियली वाइज तब। लेकिन एक आइडिया हो गया है कि कौन फर्स्ट पर रहेंगे कौन सेकंड। तो मैंने तीनों BSSC का भी बता दिया, कुछ अपडेट भी दे दिया। तो इसी के साथ धन्यवाद।